हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, मेरा बहुत दिनों से तबीयत ख़राब होने के कारण मैं कुछ महीनों से वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ, सो उसके लिए सो सॉरी। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बिना user id और password के Ticket cancel करके दिखाने वाला हूँ और बताने वाला हूँ। सो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उन सभी को हमारा हेल्पफुल वीडियो मिल सके। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर आप अपना IRCTC user id या password भूल जाते हैं तो आप ना ही अपना टिकट बुकिंग कर पाते हैं और ना ही Ticket cancel कर पाते हैं। तो दोस्तों, आज का मेरा यह वीडियो इसी टॉपिक पर है। तो without ticket, without IRCTC user ID, मतलब बिना IRCTC user id के द्वारा टिकट बुकिंग कैसे करते हैं उसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं। तो अगर आप लोगों को वो वीडियो देखना होगा तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बिना IRCTC user id और password के बिना टिकट कैसे कैंसिल करते हैं, तो चलिए उसका वीडियो भी मैं आप लोगों को लाइव दिखा रहा हूं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले हम अपना Gmail id open कर लेंगे जो IRCTC में रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था। Gmail id open करने के बाद आप कंपोज पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप टू में e tickets at the rate I R C T C dot co dot in type करेंगे। E tickets E T I C K E T S at the rate I R C T C dot co dot in type करेंगे। इसके बाद सब्जेक्ट में इसके बाद सब्जेक्ट में Ticket cancel रिक्वेस्ट टाइप करना है। देख लीजिए, वो जो आपको सब्जेक्ट दिख रहा है उस सब्जेक्ट बॉक्स में आप सभी को Ticket cancel रिक्वेस्ट टाइप करना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैं सब्जेक्ट बॉक्स में Ticket cancel रिक्वेस्ट टाइप कर चुका हूं। इसके बाद आप नीचे में ये जो आपको मैसेज बॉक्स दिख रहा है, इस बॉक्स में आप अपना पीएनआर नंबर, दोस्तों मेरा IRCTC account Yahoo mail से लिंक है, इसीलिए मैं याहू मेल से IRCTC को मैसेज कर रहा हूँ। इसी सेम इसी तरह से आप अगर आपका IRCTC account Gmail से लिंक है तो आप Gmail में सेम यही प्रोसेस से आप भी अपना Ticket cancel रिक्वेस्ट आप IRCTC को सेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, पीएनआर नंबर टाइप करने के बाद आप अपनी डेट ऑफ जर्नी, अपनी train number, from to टाइप करना है मैसेज बॉक्स में। टाइप करने के बाद अगर दोस्तों आपका पीएनआर नंबर में फोर पैसेंजर है या टू पैसेंजर है या थ्री पैसेंजर है, अगर आप उन सभी का Ticket cancel करवाना चाहते हैं तो आप सभी को all passengers ticket cancel type करना होगा। टाइप करने के बाद आप सेंड बॉक्स में क्लिक कर सकते हैं। देखिए जैसे कि मैं सेंड कर चुका हूँ। सेंड करने के बाद your message has been sent successfully का मैसेज आ चुका है। तो बस इसी तरह से आप भी अपना Ticket cancel करवा सकते हैं। तो दोस्तों आप सभी ने देखा होगा कि मैं बिना user id और password का सिर्फ Gmail या याहू यूज़ करके अपना टिकट Ticket cancel रिक्वेस्ट मैं सेंड कर चुका हूँ। तो दोस्तों मैसेज करने के बाद ठीक पाँच से दस मिनट के अंदर आपका Gmail पर Gmail पर या याहू पर पाँच से दस मिनट के अंदर आप सभी का मेल आ जाएगा या मैसेज आ जाएगा Ticket cancel होने का। तो चलिए मेरा मैसेज आ चुका है या नहीं, मैं फिर से अपना याहू खोल के चेक करता हूँ। सो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरा Ticket cancel का मैसेज आ चुका है। ये देखिए दोस्तों जैसे कि ये मेरा पीएनआर नंबर है, पीएनआर नंबर है। इसके बाद मेरा रिफंडेड अमाउंट भी शो हो रहा है six seventy point fifty six, छः सौ सत्तर रुपया छप्पन पैसा मेरे को रिफंड मिला है। जी दोस्तों मेरा दो Ticket था, इसलिए जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरा Ticket सक्सेसफुली कैंसिल हो चुका है। सेम इसी तरह से आप सभी भी अपना Ticket cancel करवा सकते हैं, वो भी बहुत आसानी से। तो I hope, मैं आशा करता हूं कि आप सभी को यह हमारा वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारा नेक्स्ट अगला हेल्पफुल वीडियो आप तक पहुंच सके।